Hello Friends, मेरा नाम है सुरजीत और आप देख रहे हैं आपका अपने यूट्यूब चैनल roof gardening. आज हम इस वीडियो में बात करेंगे Apple Ber के पौधे में फूल आने के बाद उसके कौन-कौन से केयर करने से आपके Apple Ber के पौधे में ज़्यादा से ज़्यादा फूल से फल बनेंगे और कम से कम फूल झड़ेंगे। इसके साथ-साथ हम बात करेंगे Apple Ber के पौधे में फूल आने के बाद आपको कौन सा फर्टिलाइज़र यूज़ करना है और कौन सा फर्टिलाइज़र यूज़ नहीं करना है इसके बारे में। इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा, इससे आपके Apple Ber के पौधे में बहुत सारा फल लगेगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। Apple Ber के पौधे में फूल आने के बाद सबसे पहला केयर है आप अपने पौधे में फंगिसाइड या फिर पेस्टिसाइड स्प्रे करना बिल्कुल बंद कर दीजिए जब तक आपके पौधे में फल नहीं लग जाते, क्योंकि ये पेस्टिसाइड या फिर फंगिसाइड पॉलिनेटर्स को हार्म पहुंचाते हैं या फिर पॉलिनेटर्स को अपने पौधे से दूर भगाते हैं। और अगर आपने पौधे में पॉलिनेटर्स नहीं आएंगे तो आपका पॉलिनेशन का काम कंप्लीट नहीं होगा, और अगर पॉलिनेशन का काम कंप्लीट नहीं होगा तो अपने पौधे में फल नहीं लगेंगे और फूल झड़ जाएंगे। इसीलिए आप अपने पौधे में किसी भी फंगिसाइड या फिर पेस्टिसाइड, चाहे ऑर्गेनिक पेस्टिसाइड ही क्यों ना हो, स्प्रे करना बिल्कुल बंद कर दीजिए। यहाँ पर आप देख ही सकते हैं पॉलिनेटर्स आ चुके हैं और यही पॉलिनेशन के काम करेंगे। इसीलिए आप अपने पौधे में फंगिसाइड या फिर पेस्टिसाइड डालना बिल्कुल बंद कर दीजिए। अब हम बात करते हैं दूसरे केयर के बारे में। अगर आपके पौधे के गमले में किसी भी जंगली घास घूस उगे हुए हैं तो आप तुरंत ही उसको निकाल दीजिए, क्योंकि फूल आने के बाद आपके पौधे को बहुत ही ज़्यादा खाद का ज़रूरत होता है। इसीलिए अगर आपके पौधे के गमले में कोई भी जंगली घास घूस उगे हुए होंगे तो वो मिट्टी से जल्दी ही खाद को खींच लेते हैं और आपके पौधे को भरपूर खाद नहीं मिल पाता। इसीलिए आप हमेशा अपने पौधे के गमले को जंगली घास घूस से दूर रखिए और अगर आपके गमले में घास घूस उग जाए तो आप उसको तुरंत ही निकाल दीजिए।
अब हम बात करते हैं तीसरा यानी सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट केयर के बारे में। आपके पौधे का मिट्टी कभी भी ड्राई नहीं होना चाहिए या फिर आपके पौधे में कभी भी पानी जमा नहीं रहना चाहिए। आप यहाँ पर देख सकते हैं मेरे पौधे का मिट्टी किस तरीके का है। इसमें ना ही बहुत ज़्यादा पानी है और ना ही बहुत ही कम पानी है। इसका लेवल बिल्कुल ठीक है। आप भी बिल्कुल अपने पौधे में इस तरीके का मिट्टी रखिए। ये ना ही बहुत ही ज़्यादा ड्राई है और ना ही बहुत ही ज़्यादा गीला है। अगर आपके पौधे में बहुत ही ज़्यादा गीला मिट्टी रहेगा या फिर बहुत ही ज़्यादा सूखा मिट्टी रहेगा तो इसका असर आपके पौधे में पड़ेगा। उसके बाद आपके पौधे से धीरे-धीरे फूल झड़ना शुरू हो जाएंगे और आपको ज़्यादा फल नहीं मिल पाएगा। इसीलिए आप हमेशा मिट्टी को थोड़ा-थोड़ा गीला रखिए। जब भी मिट्टी का ऊपर वाला सरफेस ड्राई हो जाए आप तभी अपने पौधे में पानी डाल दीजिए। इस तरीके से मिट्टी रखने से आपके पौधे में भरपूर फूल फल लगेंगे। अब हम बात करते हैं फर्टिलाइज़र के बारे में। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैं यहाँ पर एक मिक्सचर फर्टिलाइज़र बना रहा हूँ। इसमें मैंने तीन हिस्सा वर्मी कंपोस्ट लिया है, एक हिस्सा बोन मील लिया है, इसके साथ एक हिस्सा मस्टर्ड केक लिया है और एक हिस्सा केले का छिलका लिया है। इस केले के छिलके को मैंने अच्छी तरीके से धूप में सुखा लिया है और इसको छोटा-छोटा करके काट लिया है। इसको हम मिलाएंगे तो अपना मिक्सचर फर्टिलाइज़र बिल्कुल तैयार हो जाएगा अपने पौधे में यूज़ करने के लिए। इस फर्टिलाइज़र में भरपूर मात्रा में फास्फोरस और पोटेशियम है। इसके साथ-साथ कुछ नाइट्रोजन है और इसके साथ माइक्रो न्यूट्रिएंट्स हैं जो अपने पौधे के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। पौधे में फूल लगने के बाद आपको हमेशा phosphorus and potassium based fertilizer देना चाहिए, क्योंकि फूल फल आने के बाद पौधे को सबसे ज़्यादा ज़रूरत होता है फास्फोरस और पोटेशियम का। इसीलिए आप हमेशा किसी नाइट्रोजन बेस्ड फर्टिलाइज़र के बदले फूल फल आने के बाद पोटेशियम और फास्फोरस बेस्ड फर्टिलाइज़र यूज़ कीजिए, जिस तरीके का फर्टिलाइज़र मैंने यहाँ पर बनाया है। अब हम अपने पौधे में इस फर्टिलाइज़र को यूज़ करते हैं। यहाँ पर आप देख ही सकते हैं मेरे पौधे का मिट्टी पहले से ही गीला है, इसीलिए मैं पानी नहीं डाल रहा हूँ। आप हमेशा फर्टिलाइज़र देने से पहले पौधे में अच्छी तरीके से पानी डाल के मिट्टी को गीला कर दीजिए। उसके बाद मिट्टी में हल्की सी गुड़ाई कीजिए। उसके बाद पौधे के चारों तरफ फर्टिलाइज़र डालिए और उसको मिट्टी के साथ अच्छी तरीके से मिला दीजिए।
मैं यहाँ पर अच्छी तरीके से अपने पौधे के गमले का मिट्टी में गुड़ाई कर रहा हूँ। अगर आप ये वाला फर्टिलाइज़र के बदले केमिकल फर्टिलाइज़र यूज़ करना चाहते हैं तो आप अपने ड्राम के लिए एक चम्मच यूरिया, दो चम्मच पोटाश और दो चम्मच सुपर फॉस्फेट यूज़ कर सकते हैं। इसको आप अच्छी तरीके से मिला के अपने पौधे के गमले के चारों तरफ डाल के यूज़ कर सकते हैं। और अगर अपना पौधा किसी सात इंच या फिर नौ इंच या फिर बारह इंच के पॉट में है तो आप थोड़ा कम करके बनाइए। बारह इंच के पौधे के लिए आप हाफ चम्मच यूरिया, एक चम्मच पोटाश और एक चम्मच सुपर फॉस्फेट लीजिए और इससे छोटा पौधे के लिए आप ये इससे भी आधा करके यूज़ कीजिए। मैं यहाँ पर अपना फर्टिलाइज़र जो हमने अभी बनाया इसको चारों तरफ डाल रहा हूँ। एक गमले के लिए आप तीन से चार मुट्ठी यूज़ कर सकते हैं। और अगर आपका पौधा किसी पॉट में लगा हुआ है जिसका साइज़ बारह इंच या फिर दस इंच है तो फिर आप दो से तीन मुट्ठी यूज़ कर सकते हैं। ये थोड़ा कम या ज़्यादा होने से आपके पौधे में ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन अगर आप केमिकल फर्टिलाइज़र यूज़ करेंगे तो आप वो ज़्यादा डालने से आपके पौधा मर भी सकता है, इसीलिए आप ज़्यादा मत डालिएगा। बड़े पॉट के लिए आप एक चम्मच, दो चम्मच और दो चम्मच और छोटे पॉट के लिए आधा चम्मच, एक चम्मच और एक चम्मच करके यूज़ कर सकते हैं। फर्टिलाइज़र डालने के बाद आप अच्छी तरीके से मिट्टी में पानी डालिए और मिट्टी को गीला कर दीजिए। आप हर बीस दिन में एक बार इस फर्टिलाइज़र का यूज़ कीजिए अपने पौधे में बहुत ही अच्छा रिजल्ट के लिए। Apple ber के पौधे को किस तरीके से रिपोर्टिंग किया जाता है और किस तरीके से इसका मिट्टी तैयार किया जाता है, इसके बारे में मेरा एक वीडियो ऑलरेडी है इस चैनल पे, जिसका लिंक ऊपर आई बटन में आ रहा है। आप उस लिंक को क्लिक करके वो वीडियो देख सकते हैं। यही था आज का वीडियो Apple ber के पौधे के care के बारे में। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए इस वीडियो को, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिए। इससे जब भी मैं नया वीडियो अपलोड करूंगा आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। Thank you, happy gardening.